Friends, welcome to my channel Kavya Jani and Kavan Jani. आपको टाइटल पढ़ के ही समझ आ गया होगा कि आज हम क्या बनाएंगे। जी हाँ, हम वही बनाएंगे जो आप सोच रहे हैं, instant dhokla, sandwich dhokla. चलो घोल बनाना शुरू करते हैं। पहले हमको चाहिए होगा एक बड़ी कटोरी सूजी। फिर आप ऐसी बड़ी कटोरी ले रहे हो तो उसके सामने ऐसी छोटी कटोरी आपको बेसन लेना होगा। फिर दही चाहिए होगा। दही आपके पास ना हो तो आप छाछ भी ले सकते हैं। फिर स्वाद अनुसार नमक। फिर आपको लहसुन की चटनी चाहिए होगी जो मैंने घर पे ही बनाई है। इसमें मैंने डाला था लहसुन, कच्चा जीरा, धनिया जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हींग। हम बड़े कटोरे में इन सब इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेंगे। पहले सूजी डालेंगे, उसमें बेसन डालेंगे। आटे को अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लिया है, उसमें दही डालेंगे। हम दही को अच्छे से आटे के साथ मिक्स कर लेंगे। इसमें पानी डालेंगे अपने ज़रूरत के हिसाब से और मिक्स कर लेंगे। इसमें लहसुन की चटनी डालेंगे। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया था जिससे कि वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। हम उसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ढोकले पीले रंग के होते हैं तो अब हम लोग इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। आप अपनी बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से आपकी होनी चाहिए जिससे कि ढोकले अच्छे बनेंगे। आपकी बहुत पतली हो गई हो कंसिस्टेंसी तो आप उसमें बेसन ऐड कर सकते हैं और बहुत गाढ़ी हो गई हो तो आप उसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास ऐसा मोल्ड है जिसको अब हम लोग ग्रीस करेंगे ऑयल से।
थोड़ा सा कुकिंग सोडा ले लिया है, थोड़े से नींबू के फूल ले लिया है। कुकिंग सोडा है, अब हम इसमें डाल देंगे। नींबू के फूल है, अब हम लोग इसके ऊपर ही डालेंगे। गरम पानी है, अब हम लोग इसके ऊपर हम लोग डालेंगे। तो ऐसे बुलबुले आने चाहिए। अब हम लोग उसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। यह है टोमेटो केचप, यह है धनिया की चटनी। ये दोनों को मैंने घर पे ही बनाया है। ये ये दोनों हमको काम आएंगे सैंडविच बनाने में। देखो ये हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। देखो मैंने इसको इस तरह से डाल दिया है इस मोल्ड में। हम टोमेटो केचप डालेंगे, में हम धनिया की चटनी डालेंगे, एक में हम दोनों डालेंगे, आधे में हम धनिया की चटनी डालेंगे, आधे में टोमेटो केचप डालेंगे। उस पर दूसरा लेयर बनाएंगे। मैंने दूसरी लेयर बना दी है। मैंने इसमें देखो मैंने ऐसी डिज़ाइन बनाई है वो टोमेटो केचप से और धनिया की चटनी से। आपको स्पाइसी dhokla पसंद हो तो आप ऊपर से रेड चिली पाउडर डाल सकते हैं, इससे लुक भी अच्छा लगता है ढोकले का। ढोकले कुछ इस तरह के दिखेंगे। हम इसको ढोकले के कुकर में रख देते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे ढोकले बनके तैयार हो गए, सैंडविच ढोकले और इंस्टेंट ढोकले। देखो फ्रेंड्स मैंने ये ढोकले को काट के मैंने सर्व कर दिया है। मैंने इसको इस तरह से काटा है जिससे कि आपको दिख रहा होगा कि ये केचप मैंने डाला है, इसमें धनिया की चटनी डाली है। इसके साथ मैंने सर्व करने के लिए लिया है धनिया की चटनी, तेल, दही और टोमेटो केचप। चाहे तो तेल और दही में आप लाल मिर्च पाउडर और नमक डाल सकते हैं अपने स्वाद अनुसार। आप इस तरह से दही में और कच्चे तेल में इस तरह से आप लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे तो ढोकले का स्वाद और भी अच्छा हो जाएगा। बना के देखिए और आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपको कैसा लगा, और शेयर करना तो मत ही भूलना, और सब्सक्राइब और लाइक कर ही देना।